सर्दियों के मौसम में इस तरीके से बने हुए गर्मा गर्म आलू गोभी के पराठे मिल जाएं फिर क्या बात है। एक बार मेरी तरीके से आलू गोभी के पराठे की रेसिपी को ट्राई कीजिए, सबको बहुत पसंद आएगा। दो की जगह चार पराठे खाएंगे सब, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने ये medium size का एक फूल गोभी लिया है। सबसे पहले इसके स्टेम को हम काट कर हटा लेंगे। नाइफ से इस तरीके से इसे काट लेंगे, बहुत आसानी से ये निकल जाएगा। तो चार लोगों के लिए पराठे बनाने के लिए जितने फूल गोभी चाहिए थे मैंने ले लिए हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी बॉयल होने के लिए रखा हुआ था, इसमें थोड़ा सा नमक और एक चुटकी हल्दी पाउडर डालेंगे। जब पानी में उबाल आ जाए तो इसमें हम फूल गोभी को डाल देंगे। ऐसा करने से गोभी में अगर कीड़े वगैरह हैं तो वो निकल जाएंगे और गोभी का कसैलापन भी ख़त्म हो जाता है। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है, बस एक बॉयल जैसे ही आ जाता है गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो सारा गोभी मैंने इस प्लेट में निकाल लिया है और इसे ठंडा कर लेंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाता है तो इसे हम कद्दूकस करेंगे। तो बारीक वाले साइड हैं उधर से हम कद्दूकस कर लेते हैं सारे गोभी को। अब सारा गोभी मैंने कद्दूकस कर लिया है, बिल्कुल बारीक इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने दो medium size का आलू बॉईल करके और इसे मैश करके ले लिया है, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब सभी चीज़ों को हमें फ्राई करना है तो एक पैन लेंगे और इसमें दो टेबल स्पून Cooking oil डालेंगे। ऑयल अभी हीट हो गया है तो इसमें डाल देते हैं एक medium size का बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटी हुई चार हरी मिर्च और एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ मैंने डाल दिया है इसमें। सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा कलर चेंज होने तक। अभी हल्का ब्राउन हो गया प्याज, अदरक, लहसुन सभी चीज़ों को मैंने थोड़ा सा ब्राउन कर लिया। इसके बाद वन टेबल स्पून जीरा पाउडर और वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर ली है मैंने। मसाले को थोड़ा सा भून लिया है। इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर काट कर डाल देंगे। टमाटर को भी थोड़ी देर अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए और अभी टमाटर को पूरा गल जाने तक हम अच्छे से मैश कर लेंगे और इसे मसालों के साथ फ्राई कर लेंगे। तो बिल्कुल अच्छे से बारीक मैश कर लेना है टमाटर को। टमाटर जब अच्छे से मैश हो जाए तो इसमें one tablespoon Garam Masala Powder और one tablespoon Kashoori Methi डालेंगे। अच्छी तरह से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, मसाले बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो अब इसमें सबसे पहले हम कद्दूकस किए हुए फूल गोभी को डालेंगे। फूल गोभी डालने के बाद इसे थोड़ी देर मसालों के साथ अच्छे से भूनेंगे। फूल गोभी में थोड़ा सा पानी होता है तो अच्छे से इसके पानी को पहले हम सुखा लेंगे थोड़ी देर। फ्लेम को मैंने अभी मीडियम टू हाई कर लिया है। थोड़ी देर अच्छे से इसके पानी को सुखा लिया है और अब लास्ट में हम इसमें बॉईल किए हुए आलू को डाल देते हैं। आलू डालने के बाद इसमें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। गोभी और आलू अच्छे से मिक्स हो जाए। बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसमें लास्ट में हम थोड़ा सा आमचूर पाउडर और हरा धनिया डालकर एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और बस Stuffing बनकर तैयार हो गया है। इसे हम साइड रख देते हैं तो इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और जब तक ये ठंडा हो रहा है हम इसके लिए आटा भी तैयार कर लेंगे। तो मैंने चार लोगों के लिए यहाँ पर आटा ले लिया है, गेहूँ का आटा है ये। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और वन टेबल स्पून घी लिया है मैंने। अच्छी तरह से पहले सभी चीज़ों को हाथ से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक नॉर्मल डो लगा लेंगे। Stuffing वाले पराठे बना रहे हैं तो डो को हम बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे, सॉफ्ट डो लगाएंगे। बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाना है इसके लिए हमें। डो लगाकर मैंने तैयार कर लिया है। इसे रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं दस मिनट के लिए। दस मिनट हो गए हैं और आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसके पराठे बनाएंगे। तो इसकी छोटी छोटी लोई बना लेते हैं। इस तरीके से लोई बनाएंगे, इसके ऊपर सूखा आटा डस्ट कर लेते हैं और इसे हम बेल लेंगे। तो अभी हम इसे राउंड बेल लेते हैं। यहाँ पर हम ट्रायंगल शेप के पराठे बनाएंगे। आप चाहे तो इसके गोल पराठे भी बना सकते हैं। चपाती के आकार का मैंने बेल लिया है। अब इसके ऊपर हम Stuffing डाल देंगे। दो टेबल स्पून डालते हैं और इसे फैला लेंगे इस तरीके से। अब फैलाने के बाद इसे हम फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं दोनों साइड से। दोनों साइड से फोल्ड कर लिया है और अब नीचे से भी हम इसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिया है और अब इसके ऊपर सूखा आटा डस्ट कर देते हैं दोनों साइड से। साइड में अगर कोना निकला हो तो इसे हम काट कर हटा लेंगे। इसके बाद इसे बेल कर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से ट्रायंगल शेप में मैंने पराठे बेल कर तैयार कर लिया है और अब इसे हम सेक लेंगे।
तो अब इसे हम सेक लेते हैं। तो मैंने एक आयरन तवा हीट होने के लिए रख दिया था गैस के ऊपर। हीट हो गया था ये। इसमें पराठे डालकर और इसे उलट पलट कर सेक लेंगे। इसके ऊपर घी या फिर ऑयल अप्लाई करेंगे। दोनों साइड से हम पलट कर और घी या ऑयल अप्लाई कर लेंगे। पराठे को उलट पलट कर मैंने पका लिया है। अच्छे से ये फूलने लग गए हैं। कभी-कभी ये नहीं भी फूलते हैं, लेकिन इसके पराठे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इस तरीके से आप कभी आलू गोभी के पराठे को बनाकर देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो पराठे बनाकर मैंने तैयार कर लिए हैं। इसी तरीके से सारा Paratha हमें बना लेना है। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। बिल्कुल सॉफ्ट Paratha बना है और देखने में ये जितना ज़्यादा टेस्टी है, खाने में बहुत मज़ेदार है। पूरा अंदर तक Stuffing भरा हुआ है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching.